तो दोस्तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुती टेस्टी आसान जटपर से बनने वाली बिल्कुल नए नास्ते की रेसिपी जिसे हम पोहा और आलू से बना के तयार करेंगे ये बहुती सिंपल सी रेसिपी है और एक्टम क्रिस्पी सी बन के तयार होती है तो इस रेसिपी को आ एक पस्ट में या फिर इवनिंग स्नेक्स में भी बना सकते हैं तो हेलो दोस्तों मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागते मेरे चैनल पर तो वीडियो जरूर लास तक देखिएगा और नीचे दिएगे लाइक बटन पे जरूर क्लिक किजिएगा और चैनल को सब्क्राइ है दो से तीन बार अच्छे से मसल मसल के धोलेंगे जिससे कि इसकी सारी गंदगी निकल जाए तो पोहे कि हमने 2-3 बार धोलिया है तो अब हम पोहे में थोड़ा सा पाणी डालेंगे तो यह देखिए पानी मतलब इसके लेवल का ही डालना है जितना पोहा है उतना ही पानी डालना है और इसे पांच मिनट साइड में छोड़ देना है जिसे की पोहे अच्छे से सौफ्ट हो जाएंगे तो अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज के कच्चे आलू लिये हैं और इन्हें छील लिया ता और इन्हें इस त्रसे हमें कट कर लेना है तो यह देखें इसे कट कर लिया है और इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे जिसे की जो आलू में स्टार्च होगा वो निकल जाएगा तो देखें इसे मैंने धो लिया है और इसे हम साइड में रखेंगे तो देखें पांच मिनट हो जो हमने साइड में कट करके रख लिये थे तो अब हम इसमें दो बारिक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग कम जाधा भी डाल सकते हैं तो यहां मैंने अब एक छोटा टुकडा अद्रक का इस तरह से काट के डाल दिया हैं तो अब हम इसे थोड़ा सा पानी डाल के ही पिसेंगे और इस तरह से महीन सा पेस्ट त्यार करेंगे तो अब हम एक बरतन ले लेंगे और सारे पेस्ट को इसमें डाल देंगे तो यह रेकी पेस्ट डाल दिया है तो अब हम इसमें एक छोटा चमस जीरा डालेंगे और एक छोथा ही छोटा चमस काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे चुटकी पर हिंग पाउडर डालेंगे और टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालेंगे दो चमस भर के मैदा डालेंगे और दो चमस भर के ही कौन फ्लोर डालेंगे आप चाहे तो पूरा ही मैदा डाल सकते हैं या फिर फूरा ही कॉन फ्लोर डाल सकते हैं और दो बारिक कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ देखिए ये नाश्ता में बड़ो के लिए बना रही हूँ इसलिए हरी मिर्च का जादा यूज़ कर रही हूँ तो अब यहाँ पर हम बारिक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और सारे मसालों को हमें पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लेना है तो अगर आप चाहें तो मैदे की जगह गेहूं के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं तो इस बैटर को हमें 2-3 मिनट तक लगातार फेटते रहना है तो देखे इस नास्ते में हमने बहुती कम मसालों का यूज़ लिया है और ये कम मसालों में भी ये नासाना बहुती टेस्टी और क्रिस्पी बनके तयार होगा तो ये देखे इसे हमने 2-3 मिनट फेट लिया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है हमें बैटर इस तरह का चाहिए अगर ज़्यादा पतला लगे तो थोड़ा सा मैदा और भी एड़ कर सकते हैं तो बैटर हमारा अच्छे से तयार हो चुका है तो हम आगे की तयारी कर लेते हैं तो गैस पर मैंने कड़ाई में तेल घरम होने के लिए रख दिया था तेल हमारा अच्छे से घरम होना चाहिए तो सारी बैटर से इस तरह से छोटी-छोटी हमें बड़िया डालनी है जिस तरह का जो बैटर होता है पकोड़े का उसी तरह से बैटर भी तयार करना है और इस तरह से छोटी-छोटी पकोड़िया बना लेनी है गैस की फिलिम को हाई रखे और तेल अच्छे से गरम होना चाहिए नई तो कम आज पे आप करेंगे ना तो बड़िया इसमें डालते ही एक्टम से बिखरने लग जाएगी और सारी बड़ियों को इस तरह से डालने के बाद अमें गैस की फिलिम को मीडियम रखना है जिसे के ये बड़िया अंदर से बहुत ही अच्छे से सिखेगी और उपर से बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगी तो इसे डालते ही जहागाने शरू हो जाएगे और डालते ही डारेक हमें इसे टश्ट नहीं करना है ये हलकी से पकने के बाद अपने आपसे उपर आ जाएगी तो ये देखिए ये अपने आप से उपर आ गई है और इसे सेकने का 6-7 मिनट हमें लग जाता है तो इसे हमें अच्छे से सेक लेना है तो इसे उलट फुलट करते हुए हमें सेक लेना है तो ये देखिए इसका color हलका सा change हुआ है तो हलका सा golden color हो जाएना तब हमें इसे बाहर निकालना है तो एक ही बार में इसे 6-7 मिनट लग जाते हैं पकाने में बहुती क्रिस्पी नाष्टा बनके तयार होता है तो ये देखिए अच्छे से पक चुकी है इसका golden color हो चुका है तो अब हम इसे plate में निकाल लेंगे तो ये देखिए इसकी आवास सही आपको मालूम चलके होगा की नाष्टा कितना क्रिस्पी बना है तो इसी तरह से हमने सारी पकोडियों को fry कर लिया है देखिए हमने सोडा वगेरा का बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं क्या है तो ये बिल्कुल भी ज़्यादा oily नहीं होती है स्रिफ घर में रखे हुए सामान से जट पर से बनके तयार होती है और बहुती टेस्टी लगती है तो इसे आप टामाटो कैचिप के साथ या फिर हरे धन्य की चटनी के साथ खाए बहुती स्वादिस लगेगी तो दोस्तो आलू और पोहा की रेसिपी तो आपने बहुती ट्राई की होगी लेकिन ये वाली रेसिपी ट्राई कीजिएगा बहुती यूनिक रेसिपी है तो दोस्तों ये रेसिपी आपको कैसे लेगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसी तरद की नई नई रेसिपी के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में नई रेसिपी के साथ धन्यवाद